इंग्लिश में डाउट दोस्तों तो ज्वाइन कीजिए मुझे। मेरा नाम है Yash, मैं रिपेयर करूंगा आपके इंग्लिश के डाउट्स हिंदी में। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल English Workshop में। English Workshop में आज हम करते हैं HowToSayInEnglishजीभरके। तो शुरू करते हैं आज का सफर। सबसे पहले आपके लिए एक टेस्ट, तो आपको यहाँ पॉज लेना है, इन सभी सेंटेंसेस को देखना है और देखना है क्या ट्रांसलेशन बनेगी और बाद में कितने सही निकलते हैं कितने गलत, तो ये भी पता लगेगा। तो बाकी आगे बढ़ते हैं। तो topic है जी भर के। तो जी भर के इस तरह की बात हम बहुत करते हैं आम बोलचाल में। तो इंग्लिश में टू योर हार्ट्स कंटेंट, दूसरे शब्दों में कहें तो as much as you want ये होगा। तो सेंटेंस देखिए, I need a day off so that I may sleep to my heart's content. मुझे एक दिन की छुट्टी की जरूरत है ताकि मैं जी भर के सो सकूं। Billu and his friends danced to their heart's content at the party. Billu और उसके दोस्त पार्टी में जी भर के नाचे। We flew kites to our heart's content at the kite festival. तो द काइट फेस्टिवल को हमने जी भर के पतंग उड़ाई। इस तरह से हम टू योर या माई हार्ट्स कंटेंट, जी भर के हम सेंटेंस बना सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और अब चेक योर प्रोग्रेस। तो लेते हैं वही सेंटेंसेस एक एक कर कर। मिस बेवडी ने अपनी ही शादी की पार्टी में जी भर के दारू पी। Miss Bevdy boozed to her heart's content at her own marriage party. तुम जी भर के मुझे गाली दे सकते हो, मगर मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगा। You may abuse me to your heart's content, but I am not going to act upon you. चूंकि आज मौसम सुहाना था इसलिए हम जी भर के नदी में तैरे। Since the weather was pleasant today, we had a swim to our heart's content. Tillu और उसके दोस्त चोरी से शामियाने में घुस गए और जी भर के मिठाइयां खाईं। Tillu and his friends got in the tent stealthily and ate sweets to their heart's content. मेरे दादाजी ने जी भर के पैसा कमाया और मैंने उसे वैसे ही उड़ाया। My grandpa earned money to his heart's content and I spent it in the same way.
कॉलेज के दिनों में मैंने जी भर के साहित्य पढ़ा था। I read literature to my heart's content in my college days. तो इस तरह से जी भर के सेंटेंस बन सकते हैं। तो आप और भी बना सकते हैं और जो ना बने उसका क्वेश्चन, उसका सेंटेंस आप comment section में भेज सकते हैं, मैं उसकी ट्रांसलेशन बनाकर दूंगा।
सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं और इस topic से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या सजेशन हो तो आप comment section में लिख सकते हैं, मैं उनके जवाब दूंगा। और नई topic के साथ नई क्लास में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हैव ए नाइस टाइम।